नमस्कार दोस्तों आरो यारो और यूपी PCS 2021 का एक्जाम जो लोग दे रहे हैं उनके लिए प्रैक्टिस हम लोग कर रहे हैं और इसमें पहले भी हम 13 एपिसोड कर चुके हैं यह 14 एपिसोड है 35 कॉश्चन इसमें डिसकस करेंगे 20 प्रश्चन इसमें GSK और 5 प्रश्चन है इसके अलतरगत हम करेंट के लेते हैं इस बीच में कुछ कारणों से हम लोग डिस्टब चल रहे थे बहुत सारी समस्याय आई आई अफिस अभी भी बन चल रहे है कोबिट के कारण ही है लैपटॉप में समस्याय आना और यह सारी चीज़ें जिसके गरण से नहीं कर पा रहे हैं आज से कांटिन्यू करते हैं और आज आप लोगों से एक सर्वे भी मुझे करवाना है इस सर्वे को करके मैं से छोड़के जाईएगा कि अगर मैं यह क्लासेज आप लोगों के लिए जो यह करवा रहा हूँ कम से कम दो क्लासेज एक तो ओम बांडे चैनल पर और कम से कम एक उस चैनल पर आईएस प्रेप अकेडमी चैनल पर तो इसको मैं रात में अगर सिप्ट करूँ तो आपके लिए suitable time क्या रहेगा दोनों के लिए suitable time आप लोग बताएंगे और इसको एक दो दिन में हमको सिप्ट करना पड़ेगा क्योंकि रात में ही हम काम कर सकते हैं कुछ ऐसी परिस्तियां है आफिस अभी भी नहीं खुलेगा लखनाओ में अपना आफिस लखनाओ पुरा लागडाउन बहुत सील चारो तरब से और जिस महले में अपना आफिस वहाँ पर मरीजों की संख्या लगातार जादा और अपने विल्डिंग में ही एक डेथ होई चुकी है बाकी और लोग गंभीर भी हैं तो इस कारण से आप लोगों से ये गुजारिस है कि आप लोग इस सर्वे में पार्टिसिपेट करेंगे और बताना क्या है ये फिर से सुन लीजिए रात में अगर मैं क्लास करूँ तो एक आधे घंटे का और एक एक डेड़े घंटे का सेसन ये किस टाइम आपके लिए सुट्यूबल रहेगा दो स्लाट्स बताईएगा एक मॉर्निंग में हो सकता है अर्ली मॉर्निंग और एक होता है एक रहेगा रात में तो अर्ली मॉर्निंग और रात ये इस तरीके से बताईएगा ठीक है, early morning में 6 बजे भी मैं तयार हूँ, और रात में जहां तक बात है, तो रात में भी मैं देर तक तयार हूँ, आप जैसा भी बताईएगा, तो उसको जड़ा सर्वेगर के बतातीजेगा, चलिए सुरू करते हैं, लेते हैं पहला प्रशन, उत्तर प्रदेश में railway coach factory, अस तो ये अपना उत्तर सब लोग दे चुके होंगे, चलिए उत्तर का मिलान करिए, और ये अस्थापित की गई कहाँ पर, इसकी अस्थापना की गई है, राय वरेली में, पुराना प्रशन है, लेकिन important प्रशन है, कई बार ऐसे प्रशन है, आप लोग गलत कर देते हैं, ऐस सही उत्तर इसका ये हो जाएगा, चलिए, अगले प्रशन पर चलते हैं, अगला जो प्रशन है, पपीते में पीले रंग का कारण क्या होता है, पपीते का रंग पीला होता है, तो किस कारण से पपीते का रंग पीला होता है, और इस प्रशन का सही उत्तर क्या है, सब लोग अपना अपना उत्तर टाइप करें और इस प्रश्न का सही उत्तर है कारिका जैन्थीन के कारण पपीते का जो रंग होता है वो पीला होता है पीला रंग जो कारण है वो कारिका जैन्थीन के कारण होता है आगे बढ़ते हैं इसकी व्याख्या भी देख लेते हैं ज कायरिका से आप याद रखेंगे, इसके पीलेपन का कारण, कायरोटीन परचिर मात्रा में इसमें पाया जाता है, तो अगर आपको नाम याद रहेगा, तो दू चीजे याद हो जाएंगी, एक तो कायरिका जैथीन और दूसरा कायरोटीन पाया जाता है, दोनों काय से ही, दे बरतमान आनुवंसिक विज्ञान का जनक कौन है बरतमान आनुवंसिक विज्ञान का जनक कौन है आनुवंसिक विज्ञान का जनक कौन है बरतमान तो इसके बारे में आपको बताना है तो ग्रेगर जान मेंडल के बारे में आपने पढ़ा होगा आप लोग उत्तर दीजे ए अप्सन इसका करेक्ट है, ड्रेगर जान मेंडल जो थे, उन्होंने एक ये जर्मन भासी आश्ट ले आई, आगनेश्टियन पादरी और वैग्यानिक ये थे, ये पादरी भी थे और वैग्यानिक भी थे, ये दो चीजें ध्यान नखिये गए इनके बारे में, तो इन्होंने क्या किया था, इन्होंने मतर के दानों पर प्रियोग किया था, और मतर के दानों पर प्रियोग करके, इन्होंने बताया था, कि जो अन्वनसिकी का सिद्धान थे, उन्होंने अन्वनसिकी का जनक, इसलिए इनको माना जाता है, कि इन्होंने अन्वनसिकी के नियम को प्रति उच्यताप अतिचालक है, कौन सा इसमें 9 अविस्कृत है, जिसका अविस्कार जल्दी में हुआ है, ऐसा कौन सा अतिचालक है, यह आपको बताना है, उत्तर दीजे, और इस प्रशन का सही उत्तर क्या है, कौन सा इसमें 9 अविस्कृत उच्यताप अतिचालक है, ऐसे प्रश करेंते हैं आतिचालक जो होता है उसका क्या काम होता है जजरे कमेंट करके बताइए आतिचालकता की दिसा में जो खोज हो रहा हैं उनमें अभी ठोब ही ओपयोगी सिद्ध हुआ है मिर्टिका युक्त धातों पर अतिचालक्ता के प्रयोग किये जा रहे हैं और इसमें सफलता भी मिली है अतिचालक्ता जो होती है ये अतिचालक्ता युक्त मिर्टिका है जिसे थैलियम है, बेरियम है, कैल्सियम है, कॉपर आकसाइड है इनी से ये युद्ध होती है, तो ये ध्यान रखेगा Next question, अगला जो प्रश्ण है Desert cooler द्वारा सीतलन किस सिद्दान पर आधारित है, जो desert cooler होते हैं तो ठंडा करते हैं, तो वो किस सिद्दान पर सीतलन आधारित है, उस्ट वायू प्रतिस्थापन वायू निर्जली करन, वास्पन सीतलन वायू पुनर्जली करन, इस प्रश्ण का उत्तर आप लोग दीजे और अपना उत्तर आप टाइप कीजे और जिनका भी उत्तर है, वास्पन सीतलन यानि कि जिनका उत्तर सी है, वो उतर सही है वास्पन सीटलन से दान पर ये काम करते हैं वास्पन सीटलन से दान पर डेजर्ट कूलर काम करते हैं डेजर्ट कूलर पानी के वास्पिकरन द्वारा वायू को सीटल करता है क्या करता है? वायू को सीटल करता है ठीक है? अगला जो प्रशन है सागरिय लवरता का मुख्य स्रोथ क्या है? सागरिय लवरता का मुख्य स्रोथ इस प्रशन का आप उत्तर देजे सागरिय लवरता का मुख्य स्रोथ नदिया, भूम, पवन, जौला मुख्य से निसरित, राक, किस से सागरिय लवरता होती है? जो salinity होती है, तो oceanic salinity का सुरोथ क्या है? यह आपको उताना है, और इस प्रश्ण का सही उतर है, क्या, सागर में क्या जाके मिलता है? नदिया मिलती है, और यह जो नदिया है, यह भूम से लेके जाती है लवणता, तो इसका जो मुख शुरोथ है, वो भूम है, भूम से ले के जाती है नदियां लव्रता को 사gar तक क्यों पहुंचाने का कारी करती है तो स्रोग्ष नदियां नहीं है नदिया परिवहन का कारी करती है इन चीजों को समझेगा और प्रमुक कारण ञोत कर से एक है क्लिमंजारो है एक क्या जौलमुकी परवत द्यूप सिंग नदी क्या है जिन्होंने क्लास किये जगरफी की जब आप टाइम बता देंगे तो उसमें हम लोग दिरे-दिरे करते रहेंगे बड़ा खराब समय इधर अपना रहा अपनी टीम का रहा बहुत सब्यवस्तित करने में बहुत ची कि आरो का फुल कोड़ चल रहा है PCS का फुल कोड़ चल रहा है PCS की टेस्टरीच चल रही है और उन सब चीजों को मैनेज करना इस कोरोना काल में बड़ी दिक्कत बड़ी दिक्कत का काम था तो अब धीरे-धीरे मैनेज हो रहे ही चीज़ें ऑफिस बंध है किलिमंजारो एक जोला मुखी परवत है इसके बारे में आपको उमने डिसकस करके बताया भी था तो जोला मुखी परवत है किलिमंजारो परवत तंजानिया के उत्तर पूर्वी भाग परिस्तित है और यह आगनिये गिरी या जोला मुखी परवत है अगर आगनिये गिरी कहा जाए तो अगला जो प्रश्न है, निमने में से कौन सा ग्रह नहीं है, चंद्रमा पृत्वी मंगल बुद्ध, कौन सा ग्रह नहीं है, कितना सरल प्रश्न है, चंद्रमा पृत्वी मंगल बुद्ध, उत्तर दीजे फटा पाई, आप सभी को मैं देख रहा हूँ, कौन कौन उत्तर तो चंद्रमा है क्या? चंद्रमा एक उपग रहे हैं. क्या है? चंद्रमा एक उपग रहे हैं. ठीक है? ध्यान लखिएगा. अगला जो प्रशन है, हिंदी के पश्चात कौन सी भासा भारत में सबसे अधिक बोली जाती है? बंगाली, तेलगू, तमिल, मराथी. और इस प्रशन का उत्तर कौन सबसे पहले देगा? बहुत सरल प्रशन है. और इस प्रशन का उत्तर मैं जल्दी दूंगा, क्योंकि यह बहुत सरल प्रशन है, तो जिनका भी उत्तर है, ए, बंगाली उनका उत्तर सही है, बंगाली गंदी के बाद सबसे ज़्यादा बोली जाने वाली भासा है, ठीक है, और उसके बाद में बंगाली के बाद तैलगू आती है, ठीक है, तो खेला कहा होला, तो खेला होला बंगाली में, बंगाल में, तो वही हिंदी के बाद, ठीक स्टेटमेंट आप पढ़िए जो सही स्टेटमेंट है उनको बताईए कि कौन से सही है ठीक है उतर दीजिए क्या पहली जल्विद्धुत परियोजना ये थी सिसमुद्रम नामकस्थान पर अपना उतर दे लीजिए फिर मैं उतर बताता हूं और इस प्रशन का उतर पहला तो नाम से आपको लग रहा है कि पुर्वोत्तर में होगी लेकिन ये पुर्वोत्तर में नहीं है सिक्की में नहीं है या अदबान निकोवार देव समुद्रम है अगला जो प्रशन है निम्दिकित फसलों में से कौन सी फसल भूमी की औरवरता बढ़ा में तथा कभी-कभी हर गहुचावल उडद गन्ना कौन सी फसल ऐसी है गहुचावल तो नहीं होगी आप यह समझी सकते हैं गन्ना भी नहीं होगी व्यापारिक फशल है गन्ना और जो उडद है इसका हरीखात के रूप में भी प्रियोग किया जाता है और डलहनी जो फसले होती है वो नाइट्रो समयधान एट्र अधिकार का आर्थ क्या है वह वह सकती जो समِّधान की सीमा का इति-खरोन कर देती है वह ब्यक्ति जिस समértण के अंदर गत असाधान सक्ती पराप्त होगी वह सकती जो सम्मत नहीं है वह अधिकारी जिसमें अपाद काल की घोष्णा होने पर राजी की समस्त सकती नहीं हो, उतर दीजे, और जिनका भी उतर C है, वो सही है, क्या ये सही है, वो सकती जो सम्मिधान सम्मत नहीं है, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही उतर है, वो अधिकार जिनका सम्मिधान के प्रावधानों में वर्णन नहीं है, तथा अनिरूपों में वर्णित होते है उनको क्या कहते हैं? उनको कहते हैं समयधानित्तर अधिकार. जैसे योजना आयोग का समयधान में कोई वर्णन नहीं मिलता. अब योजना आयोग का कोई वर्णन नहीं है. मंत्रिमंडल के संकल्प के दोरा इसको बना दिया गया है. फिर भी यह केंद्रों राज्यों के अगला जो प्रश्ण है सांसदों की आयोगिता संबंदी विवाद पर कौन निर्णे देता है निर्वाचन आयोग के प्रामर से राष्टपती संबंदी संसद निर्वाचन आयोग या राष्टपती अगर कोई संसद है जो आयोग ही हो गया है तो ये निर्णे कौन लेगा त प्तर दीजे, ABCD, चार ही तो विकल्प होते हैं, उनमें से एक आपको बताना होता है, कितना सरलकान है, कोई 50 विकल्प थोड़ी ना है, तो जो निर्वाचन आयोग है, वो राष्टपती के प्रामर्स से, निर्वाचन आयोग जो है, और राष्टपती को प्रामर्स देगा, और निर्वाचन आयोग के प्रामर्स से, राष्टपती इनके आयोगिता का निर्णे लेगा, अनुछेद 103 में सांसदों की निरहरता या आयोगिता के संबंद में बात की गई है, और उसमें ये लिखा गया है, कि राष्टपती निर्वाचन आयोग के प्रामर्स के आधार अगला जो प्रशन है कि इस राजी की राजधानी का नाम सुतंतरता प्राप्ति के बाद अभी तक नहीं बनला तमिलाडू, पष्चि मंगाल, केरल, तेलंगाना पहले जो था और अभी भी है पुछा हुआ प्रशन, बहुत इंपोर्टन प्रशन, कौन सी राजधानी है ऐसी उत्तर दीजे, सरल प्रशन है और इस प्रशन का सही उत्तर है तेलंगाना, तेलंगाना का नहीं बदला है, ठीक है न, बाकी बदला है, सुनता प्राप्ति के बाद, तेलंगाना की राजधानी हैधराबाद का नाम अभी तक नहीं बदला है, हैधराबाद का नाम हैधराब अधितन नामचे नहीं हो गया और जो कलकत्ता है उसका कोल काता हो गया केरल की राजधानी तिरवेंदरम का तिरवंतपूरम हो गया लेकिन हैदराबाद ऐसा है इसका नामचे नहीं हुआ अगला जो प्रशन है किस गवर्ने जनरल पर महावियोग का मुकदमा चलाया गया वारें हैस्टिंग्स लाड कानवालिस लाड वेलिजली लाड काह के ये लेकिन ठीक है पूछा जाता है ऐसा तो किस गवर्ने जनरल का महावियोग का मुकदमा किस पर चलाया गया था और इस सही उत्तर है Warren Hastings. Warren Hastings के अन्यायपूर्ण और निरंकुस कारियों के कारण Warren Hastings पर क्या किया गया था? उसके ओपर महाव्योग चलाया गया था. 1788 से 1795 तक ये चलता रहा कि बिटिज संसर ने उसकी सेवा को देखते हुए फिर सभी देशों से उसको मुख्त कर दिया था. विये इसमित ने कहा था कि उसके थोड़े से दोस्त जहां तक विवास्तों में दोस्त थे उस राजनीतिग के दोस्त थे जिस पर सहसा ही संकट आ पड़ा हो तथा जिस पर इतनी कठी नोलजने आ पड़ी हो कि मान विये समझ में भूल चुक हो जानी आवस्यक्ती. ऐसा इसमि विडि सावरकर, मंकिंग चदरजी. सर्थ क्या है कि बिपलो के कारोनों पर लिखने वाला प्रतम भाती है. बिपलो के कारोनों पर प्रतम दिरिष्टि पात किसने डाला था, किसने लिखा था? तो यह इस प्रश्न का सही उत्तर आप लोग देजिए और इसका सही उतर है सह सेद अहमद खा, विडि सावरकर जो लोग मार रहे थे, उनका गलत है, विडि सावरकर नहीं, सेद अहमद खा थे और इस प्रश्न को मैंने प्रैक्टिस सेक में भी कराया था, जब मैं क्लास, हिष्टी की अपनी क्लास जो पूरी हुई थी, उसके बार मनदब जो उसमें ड सरंजामी प्रथा किस से संबंद थी, बढ़िया प्रशन है, मराठा भूराजस प्रथा, तालोगदारी प्रथा, कुतब साही प्रसासन, बताईये, किस से संबंद थी, बताईये, और उफ्रिक्ट में से कोई भी एक विकल्प है, तो सरंजामी प्रथा मराठा भूराजस प निर्वहन के लिए क्या किया जता था? उनके निर्वहन के लिए कुछ प्रदान किया जता था, जागिरदारी दी जाती थी, भूमी प्रदान की जाती थी, वही ये प्रथा थी. चलिए. अगला जो प्रशन है, आलहा उदल किस सासक के सेना नायक थे? आलहा उदल, बताइए. प्रमार्दी देव के, बिद्याधर के, नन्नुक के या इनमें से कोई ल coalition और इस प्रश्न का सही उत्र है कि यह जो थे, वो प्रमार्दी देव के, प्रमार्दी देव के क्या थे? ये सेना नायक थे आल्हा उदल की काणियाँ आपने सुनी है 나 महोबा से ये संबन्दित थे चंदेल सासक्ते प्रमार दिदेयो प्रमाल वी आपको मिल जाएगा तो प्रमार दिदेयो जो थे उनी ये सेना नायक थे और पृत्वीराज चौहान के आकमन का डटकर सामना करने के बाद बेरगती को ये प्राप्त हुए थे चंदेलों और चौहानों के संगर्स कवर्ण चंदरवरदाई की एक रचना है पृत्वीराज रासो और जगनिक की रचना है परमाल रासो उसमें परमाल रासो के आला खंड में जी मिलता है आलह उदल के बारे में अगला जो प्राश्ण है तमिल गरंथ कुरल को लगवेद की संग्या दे गई सेतले सत्तनार इलंगो, आर्डिकल, तिरवल्लुवर उतर दीजिए, बढ़िया प्राश्ण है ऐसे प्रश्णों को तो रटा हुआ होना चाहिए, अगर आप इन प्रश्णों को भूल जाएंगी तो दिक्कत हो जाएगी, और इसका सही उत्तर है, तुरुवल्लुवर, डी आपसन जिनों ने उत्तर दिया है, वो सही है, तमिल गंत कुरल को लगवेद की संग्या भी दी ज यानि सात्वत, वनसी क्रिष्ण थे, जिने वासद्यो का पुत्र होने के कारण वासद्यो क्रिष्ण कहा जाता है, उत्तर दीजे, बताइए, पहला सही है, दूसरा सही है, या दोनों सही है, अपना अपना उत्तर आपनों बता दें, और इसमें दोनों के दोनों ये सही है, वैश्णो धर्म का विकास भागवत धर्म में हुआ और ये भी सही है कि वाश्दयोग का पुत्र होने के कारव वाश्दयोग्तिश्मीन को कहा जाता है और इसके बारे में मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि अगर कभी पूछ लिया जाये कि ये निवासी कहा के थे बोलता तो मधूरा के थे और एक बहुत मात्मुर्ण प्रश्णी यहां पर बनता है कि छान्दयोग उपनिशद में उन्हें देव की का पुत्र कहा गया है और घोर-अंगिरस का सिश्ची बता गया है तो यह पूछा गया एक बार कि कि इस उपनिशद में तो यह चान्दयोग बाहर बाठ रहे हैं तो इस प्रशन का सही उत्तर क्या है इसका सही उत्तर है वैक्सीन मैथ 3 आना वैक्सीन डिप्लोमेसी खेल रहे थे और यहीं वैक्सीन कम पड़ रही है वैक्सीन मैथ 3 पहल 20 जनवरी 2021 को सुरू हुई लेग भी याद रखिएगा अपने परोसी देश म्य नामार, मेपाल, व्यांगलादेश, सेसल्स जहां पे इनको पहुचाना था कोविटीको की खेब गुयाना जमयका भी भी बेजी गई अच्छी बात है मदद करना लेकिन जब अपना पेट भरा हो ता कॉल सी संस्था वार्सिक विस्वियापी रिपोर्ट वर्ड एकोनोमिक आउटलुक जारी करता है, 6 अपरेल को अभी जारी किया गया, अनतराष्टी मुद्राकोष्ट ने गोशना की है कि भारत की अर्थवियोस्ता देरे-देरे रिकबरी की रापर है, लेकिन इस समय तो फिर से इंडिया इन क्राइसिस, इंडिया मौत के मुह में बिलकुल चल इस स्टार्ट अप लेकिन डरने की जरूरत नहीं है, बिलकुल डरना नहीं है, इस स्टार्ट अप इंडिया सीट फंड स्कीम के लिए गठित विसेसक की सलाकार समित के प्रमुख कौन है, प्रश्ण का उत्तर दीजे, HK मित्तल, BS चोहान, राजनात सिंह, करमवीर सिंह, कौ और इसमें अन्य जो सदस्ते हैं, इसमें DVP, IT, जवपर्दियों की विभाग, विज्ञान पर्दियों की इलक्ट्रानिक्स और IT, नीती आयो और इस्टार्ट परस्तिति की तंद्र के जो विसेसके हैं, वो सामिल किये गया, इस्टार्ट पेंडिया सीट फंड इसकीम की जो सही है, B option इसका correct है, चीन के साथ hotline अस्थापित करने की बात की लिए, तो इसका सही उतर भी है, और ये जो हमारे biggest मंत्री है, S.J. Sankar, तो उन्होंने चीनी संकिच वांगी से बात की, और इसी में hotline अस्थापित करने पर सहमत हुए, ठीक है, और जब, खर, कभी मैं कहां पर अबस्तित, बिहार, ओडी, सा, बिल्दी, तिर्भुणा, कहां पर इस्तित, बढ़ यहाँ प्रश्न है, उत्तर दीचे, ABCD में से क्या उत्तर है, और सही उत्तर है, जिनका भी दिल्ली, ओसला बट्टी, जो है, असोला बट्टी, वनिजियो विहारां, डिल्ली में के प्रस्ताओं की समिछायोते एक विसेसक समित के वठन किया, तो अक्रिय अप्सिष्ट वहा कच्रा होता है, जो ना तो जैवी क्लोप से प्रत्रिया से, ना ही रासायनी क्लोप से, और इस प्रकार का अप्सिष्ट ना तो विगटित होता है, यह वैसे ही पड़ा रहता है उसमें कोई विक्टन होता ही नहीं है ये जो उसलावट्टी बन जी अभिहारण है ये 32211 वर्व किलोमीटर चेतर में फैला है दिल्ली हर्याणा सीमा पर अरावली परबसिंखला के तक्षिण में जो दिल्ली रिज है वहाँ पर ये इस्तित है गुर्ग्राम और फरीदाबाद में उसलावट्टी वन जी अभिहारण के आसपास एक किलोमीटर का चेत एक प्रियाबन सम्मेदी चेतर है और वहाँ पर जो भी इंडस्टियल एरिया है उसका कछड़ा इसमें पढ़ता है तो ये आपको कैसा लगा जरूर बता है और अगर आपको कुछी भी प्रकार की कोई सहयता चाहिए टेस्रीज में समझ में कुछ नहीं आ रहा है तो 6307281212 पर आप कॉंटेट करें और जानकारी भी ले सकते हैं इसमें बाकि आप लोग पढ़ते रहें टीका लगवा लें, रिश्टेशन करके जैसे भी हो पाएं बाहर न निकलें, कम से कम निकलें, भामारी का दौर है लोगों की सहायता करें, डरें नहीं, साहट बांदे रहें, पढ़ाई अपनी जारी रखें एक्जामस तलेंगे तो ठी, नहीं तलेंगे तो ठी वो ऐसे, ऐसे मौत की मूँ में जाके एक्जाम देना भी सही नहीं है